और इस बीच बड़ी खबर आपको बता रहे हैं जहां राजस्थान में नए मुख्य मंत्री के नाम का एलान हो चुका है भजण लाल शर्मा होंगे राजस्थान के नए मुख्य मंत्री राजस्थान को नए मुख्य मंत्री मिल चुका है आपको बता दे कि बीजेपी विधाय बड़ी खबर आपको बता रहे हैं राजस्थान से जहां राजस्थान को नया मुख्य मंत्री मिल चुका है बीजेपी विधायक दल की बैटक में ये फैसला हुआ है जहां भजनलाल शर्मा राजस्थान के नए मुख्य मंत्री बनाए गए हैं बतादे की सांगा नेर सीट से बजनलाल शर्मा विधायक है और अब बीजेपी विधायक दल की बैठक में सीएम के नाम का एलान हो चुका है जहां भजनलाल शर्मा को राजस्थान का नया मुख्य मंत्री घोशित किया है तो लगतार चर्चा थी कि जो सीएम की रेस में हैं उनमें से किसी एक का नाम हो सक आता है लेकिन सीएम की जो सीएम के जो नाम थे उनको हटा खर एक नाया नाम सामने आया है जहां भजनलाल शर्मा को राजस्थान का नया मुख्य मंत्री घोशित किया है बतारे कि राजस्थान में dość मंत्री के नाम को लेकर सस्पेंस लगतार बना हुआ था जो कि अब खत्म हो चुका है राजस्थान विधान सबाद चुनाओं के बाद सरकार गठन को लेकर गटी विधिया तेज हो गई थी उसके बाद से फिर 115 सीटों के साथ इस पश्ट बहूमत हासिल करने वाली बीजेपी के विधायक तो बड़ी खबर आपको वता रहे हैं राजस्थान से इसके अलावा बात की जाये तो पिछले साथ से आठ दिनों से नए मुख्य मंत्री के लिए पूर्व मुख्य मंत्री वसंद्रा राजे सीपी जोशी कींद्री मंत्री गजेंडर सिंग शेखावत लोग सबाद्यक्ष ओम बिल्ला रेल मंत्री अश्विनी वैशनव बाबा बालकनात दिया कुमारी और डॉक्टर किरोडी मीना और साथ ही भाजपा के वरिष्ट नेता ओम माथुर सहित कई नेताओं के नाम की चर्चा लगतार बनी हुई थी वहीं अब इस्तिती पूरी तरह से साफ हो चुकी है जहां भजनलाल शर्मा को राजस्थान का नया मुख़े मंत्री बनाया गया है